नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश की 10 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनावों को लेकर जहां भारतीय जनता पार्टी जी जान से मेहनत करती हुई नजर आ रही है, लोकसभा चुनाव के तर्ज पर विधानसभा के उपचुनावों में इस बार फैसला भारतीय जनता पार्टी नहीं लेना चाहती है। लेकिन जहां भारतीय जनता पार्टी जीत का दावा कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए bjp के ही कई नेता सामने आ रहे हैं। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के एक दिग्गज नेता ने एक ऐसा बयान दिया है जिसके बाद उत्तर प्रदेश में माहौल गर्मा गया है और भारतीय जनता पार्टी मुश्किलों में आ गई है और सीएम योगी आदित्यनाथ की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ गई हैं। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के नेता sangeet som ने अधिकारियों को लेकर एक बयान दिया। sangeet som ने कहा कि पत्रकार मुझसे पूछते हैं कि अधिकारियों ने काम क्या किया है और अधिकारी काम क्यों नहीं करते हैं, तो यहाँ पर खुद sangeet som ने ये कहा कि जब पत्रकार ये पूछते हैं कि क्या मैंने अधिकारियों को धमकाया है, तो वो खुले तौर पर कहते हैं कि हाँ, मैंने अधिकारियों को धमकाया है। सीधे तौर पर उनका कहना है कि मैंने धमकाया है, कम धमकाया है। अगर सही से काम नहीं करेंगे, कानून का पालन नहीं करेंगे तो पब्लिक के जूतों से भी पिटवाऊंगा। ये बयान sangeet som का है। इस बयान से पीछे हटते हुए नजर नहीं आते हैं sangeet som. इसके बाद देखा जाए तो sangeet som के कई और बयान भी सामने आते हैं। sangeet som क्षत्रिय महासभा के कार्यक्रम के दौरान एक बयान देते हैं। वो बयान देते हैं कि एक दो देवी देवताओं को छोड़ दें तो बाकी सब क्षत्रिय माँ की कोख से पैदा हुए हैं। क्षत्रिय बिरादरी के लोगों को समझते हुए उन्होंने कहा कि आज डेढ़ डेढ़ जिले और डेढ़ डेढ़ आदमी की पार्टियां देश व प्रदेश में बार्गेनिंग करती फिरती हैं। हमें इतने विधायक सांसद चाहिए, लेकिन आपकी इतनी भी हैसियत नहीं है कि वो कह सकें कि हमारे दो आदमी को टिकट दे दीजिए। ये बयान अब sangeet som का तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। इसके खिलाफ आपको ये भी बता दें कि sangeet som अब मुश्किलों में फंसते हुए दिखाई दे रहे हैं। sangeet som पर इससे पहले भी कई विवादित बयानों के चलते मानहानि का केस दर्ज हुआ था। अब देखना होगा कि क्या एक बार फिर से मानहानि का केस दर्ज होता हुआ sangeet som पर नजर आता है या फिर भारतीय जनता पार्टी कोई बड़ा एक्शन लेते हुए नजर आएगी।